राह संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है। जिसने रातों में जंग जीती है सूर्य बनकर वही निकलता है, सूर्य बनकर वही निकलता है। प्यारे विद्यार्थियों और मेरे युवा साथियों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे एमए फाइनल राजनीति विज्ञान के पेपर नंबर आठ के गेस पेपर या मॉडल पेपर की, जो कि ग्रुप ए का ये पेपर है। इस पेपर का नाम होगा आधुनिक भारतीय सामाजिक एवं राजनीतिक चिंतन। प्यारे विद्यार्थियों, ये पेपर होगा सत्रह मई को। एमए फाइनल राजनीति विज्ञान पेपर नंबर आठवां दो हज़ार तेईस। हमारा उद्देश्य आपकी सफलता, आपकी सफलता। प्यारे विद्यार्थियों, सदा हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, प्रेम से मस्त रहो। पेपर का समय रहेगा तीन घंटे, पूर्णांक होगा सौ अंक का। प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ मैं बात कर रहा हूँ महत्वपूर्ण प्रश्न दो हज़ार तेईस की। गेस या मॉडल पेपर है, ये केवल अनुमानित क्वेश्चन है। प्यारे विद्यार्थियों, टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब देखो प्यारे विद्यार्थियों, आपके पेपर में तीन खंड होंगे, खंड ए, खंड ब और खंड स। अब देखना है उसके अंदर कितने कितने क्वेश्चन आएंगे और आपको कितने करने होंगे। खंड ए, सेक्शन ए, इसमें कुल दस प्रश्न आएंगे और दस के दस आपको करना है, क्योंकि इसमें कोई अथवा नहीं होगा। प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा, तो दस इंटू दो बराबर बीस अंक का होगा सेक्शन ए। पचास शब्दों में उत्तर देना होगा, लगभग चार या पांच लाइनें आपको भरनी होगी। प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर मैंने बीस छोटे टॉप मोस्ट क्वेश्चन बनाए हैं। वैसे मैं बार-बार कहता भी आया हूं कि छोटे क्वेश्चनों का कोई गेस नहीं लगता है, क्योंकि पेपर सेटर छोटा क्वेश्चन सिलेबस में से कहीं से भी उठा सकता है। किसी की पुस्तक पूछ सकता है, कोई विचार पूछ सकता है, कोई विशेषता पूछ सकता है, किसी का परिचय पूछ सकता है, किसी का अर्थ या परिभाषा पूछ सकता है। तो वैसे प्यारे विद्यार्थियों, छोटे क्वेश्चनों का कोई गेस नहीं लगता है, लेकिन फिर भी मैंने मेरे अनुभव के आधार पे यहाँ पर छोटे बीस क्वेश्चन बनाए हैं। माँ सरस्वती से ये दुआ करूंगा कि इनमें से अधिकतर क्वेश्चन आपको आपके पेपर में मिल जाए।
प्यारे विद्यार्थियों, जो भी आपके पास अध्ययन सामग्री है उसके अंदर इन क्वेश्चनों के चिन्ह लगा करके और इनके उत्तर तैयार कर लेना मेरे प्यारे विद्यार्थियों। सपना एक देखोगे मुश्किलें हजार आएगी, लेकिन वो मंजर बड़ा खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी, जब कामयाबी शोर मचाएगी। तो प्यारे विद्यार्थियों, आप तो अच्छी मेहनत करते रहो। देखो खंड ए के टॉप मोस्ट क्वेश्चन नंबर एक, राय के प्रेस व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर विचार राजा राममोहन राय के। नंबर दो, शुद्धि आंदोलन या फिर आ सकता है स्वामी दयानंद सरस्वती के दो राजनीतिक विचार बताइए। नंबर तीन, राय के धर्म पर विचार। नंबर चार, तिलक, बाल गंगाधर तिलक की दो पुस्तकों के नाम बताइए। पूछे जा सकते हैं, दो तीन पुस्तकें जरूर पूछी जाती है प्यारे विद्यार्थियों, इसलिए इसे तैयार कर लेना। नंबर पांच, दादा भाई नौरोजी के दो आर्थिक विचार, क्योंकि आर्थिक विचारों के लिए जाने जाते हैं दादा भाई नौरोजी। नंबर छह, नेहरू के समाजवाद संबंधी विचार बताइए। नंबर सात, अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की दो पुस्तकों के नाम बताइए। नंबर आठ, सावरकर के हिंदुत्व तथा हिंदूवाद के भेद को समझाइए। सावरकर के हिंदुत्व पर विचार आ सकते हैं प्यारे विद्यार्थियों, ये महत्वपूर्ण है, इसलिए इसे तैयार कर लेना। नंबर नौ, नेहरू के राष्ट्रवाद व अंतर्राष्ट्रवाद पर विचार बताइए। दोनों पूछे जा सकते हैं या एक के ऊपर भी पूछा जा सकता है। नंबर दस, गोखले के राजनीतिक वसीयतनामे का उद्देश्य क्या था, समझाइए। नंबर ग्यारह, राय के दो सामाजिक विचार बताइए, क्योंकि राजा राममोहन राय के सामाजिक और धार्मिक विचार महत्वपूर्ण हैं। वैसे राजा राममोहन राय को भारत में पुनर्जागरण का अग्रदूत भी कहा जाता है, पिता भी कहा जाता है, ऐसी कोटेशन भी बना दी जाती है। नंबर बारह, अंबेडकर के धर्म पर विचार या फिर बौद्ध धर्म से क्यों प्रभावित हुए अंबेडकर, ये भी पूछा जा सकता है। नंबर तेरह, गांधी जी का ट्रस्टीशिप सिद्धांत जो उनके आर्थिक विचारों में था ना, ये भी पूछा जा सकता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, तैयार कर लेना। नंबर चौदह, तिलक के स्वदेशी पर विचार। नंबर पंद्रह, ब्रह्म समाज या आर्य समाज पर टिप्पणी आ सकती है, इनकी स्थापना कब, कहां और किसने की, ऐसा क्वेश्चन भी बनाया जा सकता है। नंबर सोलह, साध्य व साधन पर गांधी जी के विचार। नंबर सत्रह, अरविंद के विश्वत्व पर विचार। नंबर 18, शिक्षा पर तिलक के विचार। नंबर 19, विवेकानंद के दो राजनीतिक विचार बताइए। नंबर 20, जयप्रकाश के दल विहीन लोकतंत्र या प्रजातंत्र पर विचार, या फिर आ सकता है भारत सेवक समाज, इंडियन सर्वेंट सोसाइटी के ऊपर टिप्पणी आ सकती है, या फिर इसकी स्थापना कब, कहां और किसने की, या फिर यह आ सकता है कि गोखले ने कौन सी संस्था की स्थापना की। ठीक है ना प्यारे विद्यार्थियों, ये 20 टॉप मोस्ट क्वेश्चन थे जो आपको तैयार करने हैं। इनमें से आने की पूरी संभावना है। वैसे ये पेपर बहुत ही इजी है प्यारे विद्यार्थियों, क्योंकि आधुनिक भारतीय सामाजिक एवं राजनीतिक चिंतन है इसके अंदर। जो आधुनिक भारत के प्रमुख विचारक या विद्वान नहीं है ना, उनसे संबंधित है ये पेपर, तो इसके अंदर आप आसानी से लिख भी सकते हो। ये मानो ये पेपर जीके से भी संबंधित है, क्योंकि भारत में जो समाज सुधार आंदोलन हुए थे ना, और ये मानो कि भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में इनकी प्रमुख भूमिका रही है। तो ये खंड ए के आप अच्छी तरीके से 20 क्वेश्चन तैयार कर लेना, इनमें से अधिकतर क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। प्यारे विद्यार्थियों, मेहनत तो आपको करनी होगी, ये तो तय है प्यारे विद्यार्थियों। जितना अच्छा और ज़्यादा पढ़ोगे उतना ही आपको बेनिफिट होगा। हर सपनों को अपनी सांसों में रखें, हर मंजिल को अपनी बाहों में रखें, हर जीत आपकी है, बस अपने लक्ष्य को अपनी निगाहों में रखें, बस अपने लक्ष्य को अपनी निगाहों में रखें। प्यारे विद्यार्थियों, देखो खंड ब सेक्शन बी, इसके अंदर कुल 5 क्वेश्चन होंगे, 5 उनके अथवा होंगे। प्रत्येक में से एक को चुनते हुए आपको 5 क्वेश्चन करने हैं। कितने करने हैं? 5 करने हैं जी। आपको 200 शब्दों में उत्तर बताना होगा, लगभग 2 या 3 पेज भरने होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन है वो 7 अंक का होगा, तो पाँच इंटू सात बराबर पैंतीस अंक का होगा सेक्शन बी। आ गई बात समझ में प्यारे विद्यार्थियों। अब देखो इसके अंदर मैंने टॉप मोस्ट 10 क्वेश्चन बनाई हैं। हाँ, कुछ अथवा में जरूर बना दिए, समय हो तो इनको भी आप देख सकते हो, लेकिन ये 10 जरूर देख लेना। 10 के 10 मिल सकते हैं, 9 मिल सकते हैं, 8 मिल सकते हैं, 7 मिल सकते हैं, 6 मिल सकते हैं और 5 तो जरूर मिलेंगे, इतना मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, जो आपका पेपर बनेगा ना 8वां एमए फाइनल के अंदर, वो इसी में से बनेगा। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, तो देखो सेक्शन बी में टॉप मोस्ट क्वेश्चन कौन-कौन से हैं।
नंबर एक, आधुनिक भारतीय सामाजिक एवं राजनीतिक चिंतन के मुख्य तत्व बताइए। नंबर दो, राजा राममोहन राय के सामाजिक व राजनीतिक विचारों का उल्लेख कीजिए। सामाजिक और राजनीतिक भी आ सकते हैं, धार्मिक विचार भी आ सकते हैं, महत्वपूर्ण है। नंबर तीन, दादा भाई नौरोजी का निर्गम सिद्धांत या लाला लाजपत राय के राष्ट्रीय एकीकरण पर विचार। तो प्यारे विद्यार्थियों, इसमें इस क्वेश्चन के आने की पूरी संभावना है, जो इसके आर्थिक धन निष्कासन निर्गमन भी कह सकते हो, वो सिद्धांत पूछा जा सकता है, अति महत्वपूर्ण है। नंबर चार, रानाडे के प्रमुख राजनीतिक विचार या फिर आ सकते हैं सामाजिक सुधार संबंधी विचार बताइए महादेव गोविंद रानाडे के। नंबर पांच, सावरकर का हिंदुत्व सिद्धांत, ये लगभग प्रत्येक वर्ष आता है क्वेश्चन, इसलिए ये रिपीट भी हो सकता है, इसको तैयार कर लेना। सावरकर का हिंदुत्व सिद्धांत या फिर राष्ट्रीय शिक्षा पर तिलक के विचार भी पूछे जा सकते हैं। नंबर छह, टैगोर के राष्ट्रवाद संबंधी विचार बताइए। नंबर सात, गांधी की अहिंसा अवधारणा या फिर नेहरू के पंचशील पर टिप्पणी लिखिए, क्योंकि कई बार सेक्शन बी में एकदम छोटा सा क्वेश्चन भी डाल दिया जाता है जिसका उत्तर हम 200 शब्दों में भी नहीं लिख पाते हैं प्यारे विद्यार्थियों, इसलिए ये ध्यान रखना, सेक्शन बी में कई बार छोटे क्वेश्चनों को भी शामिल कर लेता है पेपर सेटर। नंबर आठ, एम एन रॉय का नव मानवतावाद, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, तैयार कर लेना। ये क्वेश्चन पिछली बार सेक्शन सी में आया हुआ है, इस बार सेक्शन बी में भी बना सकता है। नंबर नौ, अंबेडकर के दलितोद्धार संबंधी विचार या ये कहो अंबेडकर के सामाजिक सुधार संबंधी विचार, एक ही बात होगी प्यारे विद्यार्थियों, चाहे उसके सामाजिक विचार पूछे अंबेडकर के या दलितोद्धार संबंधी विचार पूछे, उत्तर एक ही होगा। नंबर दस, जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना का द्विराष्ट्र सिद्धांत या ये कहो राजनीतिक विचार, एक ही बात है। द्विराष्ट्र सिद्धांत उन्होंने राजनीतिक विचारों में ही दिया है। या फिर जयप्रकाश के समाजवाद पर विचार पूछे जा सकते हैं। तो ये थे सेक्शन बी के टॉप मोस्ट दस क्वेश्चन। हाँ, कुछ अथवा में जरूर लगा रखिए, ये मत सोचना मेरे प्यारे विद्यार्थियों और युवा साथियों कि होशियार जी सर ने तो ज़्यादा बता दिए, ना जी ना, ये ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, इतने तो आपको तैयार करने होंगे अगर आपको पेपर अच्छा करके आना है तो, और आपकी मर्जी है। देखो ये तो केवल अनुमानित है, गेस या मॉडल पेपर है प्यारे विद्यार्थियों, लेकिन इतना विश्वास दिलाता हूं आपका पेपर लगभग इसी में से बनेगा। एक दूसरा, अगर आप इतने क्वेश्चन तैयार करते हो तो आपका नॉलेज बहुत बढ़ेगा, जो आगे कंपटीशनों में भी काम आएगा। केवल ये नहीं कि आपको एमए फाइनल ही क्लियर करनी है, ना जी ना, आगे भी अगर आपको अच्छी पढ़ाई करनी है, किसी कंपटीशन की तैयारी करनी है, तो प्यारे विद्यार्थियों अब से ही मानस बना लो। मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। प्यारे विद्यार्थियों, जीतने वाले कोई अलग काम नहीं करते, वो अलग ढंग से करते हैं प्यारे विद्यार्थियों। इसलिए अपने अंदर जोश, जज्बा और जुनून रखो। आज स्मार्ट स्टडी की जरूरत है प्यारे विद्यार्थियों, इसलिए जितनी अच्छी तैयारी करोगे ये मानो सफलता उतनी ही सुनिश्चित होगी, क्योंकि वर्तमान दौर में आप देख रहे हो कि कंपटीशन कितने हार्ड हो चुके हैं, तो इसलिए अच्छी मेहनत तो करनी होगी मेरे प्यारे विद्यार्थियों। अब सोच लो आप कैसे और किस तरीके से मेहनत करोगे। अब देखो आगे खंड से सेक्शन सी। यहां एक बात और बता देता हूं मेरे युवा साथियों को कि सेक्शन सी वाले हैं ना, वो बी में आ सकते हैं, बी वाले सी में भी आ सकते हैं। केवल आपको उत्तर लिखते समय शब्द सीमा का ध्यान रखना है, चाहे पेपर सेटर कैसी भी लैंग्वेज बना दे। अगर सेक्शन बी में बनाता है तो 200 शब्दों में उत्तर देना है, लगभग 2 या 3 पेज के अंदर। अगर वो सेक्शन सी में बनाता है तो आपको 500 शब्दों में उत्तर देना है, निबंधात्मक, लगभग 5, 6 या 7 पेज तक आप भर सकते हो प्यारे विद्यार्थियों। जितना अच्छा लिखोगे उतने ही अच्छे नंबर आएंगे आपके। तो देखो खंड से सेक्शन सी पेपर में कुल 5 प्रश्न होंगे, प्रत्येक यूनिट में से ये मानो एक आएगा।
आपको कोई भी कोई भी कोई भी तीन क्वेश्चन करने होंगे, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन पंद्रह अंक का होगा, तो तीन इंटू पंद्रह बराबर पैंतालीस नंबर का होगा सेक्शन सी, और 500 शब्दों में उत्तर देना होगा प्यारे विद्यार्थियों, जो कि आप देखोगे 500 शब्दों का मतलब होगा पांच पेज भरने होंगे। ठीक है लड्डी, आगे ना बात समझ में, निबंधात्मक है, पांच पेज तो भरना ही पड़ेगा, ऊपर चाहे छह सात आठ तक आप भर सकते हो। जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज्यादा करो, किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना इरादा करो, मजबूत इतना इरादा करो प्यारे विद्यार्थियों। तो देखो खंड से सेक्शन सी के पांच टॉप मोस्ट क्वेश्चन जो आपको तैयार करने हैं, लगभग पांचों आने की उम्मीद है, पांच नहीं तो चार, चार नहीं तो तीन, और थाने करना कितना है, तीन ही तो करना है। तो ये मानो प्यारे विद्यार्थियों तीन क्वेश्चन तो जरूर आ जाएंगे। मैंने यहाँ पे तीन क्वेश्चन या लगा करके अथवा में भी लिखे हैं, क्या पता खुदा न खास्ता इनमें से ना दे पेपर सेटर तो इनमें से भी क्या पता आ जाए। समय हो तो इनको तैयार कर लेना, अगर समय कम हो, क्वेश्चन आपको ज्यादा लगे तो इन पांच को तो जरूर तैयार कर लेना। देखो नंबर एक, दयानंद के राष्ट्रवाद संबंधी विचारों का वर्णन कीजिए, या फिर इसकी जगह आ सकता है विवेकानंद के आध्यात्मिक राष्ट्रवाद को स्पष्ट कीजिए। नंबर दो, गोखले के राजनीतिक एवं आर्थिक विचारों का मूल्यांकन कीजिए। नंबर तीन, तिलक के स्वराज संबंधी विचारों की व्याख्या कीजिए, या फिर धर्मनिरपेक्षता पर मोहम्मद अली जिन्ना के विचार लिखिए। नंबर चार, गांधी के सत्याग्रह संबंधी विचारों की विवेचना कीजिए, या फिर गांधी जी के राज्य संबंधी विचार भी आ सकते हैं। नंबर पांच, जेपी नारायण, जयप्रकाश नारायण की समग्र क्रांति, संपूर्ण क्रांति पर एक निबंध लिखिए, या फिर इसकी जगह आ सकता है पंडित जवाहरलाल नेहरू, नेहरू का लोकतांत्रिक समाजवाद पर विचार, क्योंकि ये क्वेश्चन बार-बार पूछा जाता है, तो इसलिए नेहरू का लोकतांत्रिक समाजवाद पर विचार तो जरूर तैयार कर लेना मेरे प्यारे विद्यार्थियों और युवा साथियों। आप एमए पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हो, इतना तो तैयार कर सकते हो। आपके अंदर तो जोश, जज्बा और जुनून आना चाहिए प्यारे विद्यार्थियों। सदा खुश रहो, हंसते रहो और प्रेम से मस्त रहो, अपने लिए और अपनों के लिए। मारो उधर से थाकी सफलता, थाकी सफलता। मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। आपका पेपर बहुत ही बढ़िया और अच्छा जाए प्यारे विद्यार्थियों। ज़्यादा से ज़्यादा आपके नंबर आए और आपका नॉलेज भी बढ़े। अंत में यही कहूँगा, नोट, कृपया ध्यान दें, ये सभी प्रश्न अनुमानित है, गेस या मॉडल पेपर है प्यारे विद्यार्थियों। हाँ, इनमें से आने की पूरी संभावना है, ठीक है ना प्यारे विद्यार्थियों। और ये भी कहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये गेस पेपर या मॉडल पेपर अच्छा लगा हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना और लाइक करना तो मत भूलना। और अगर आपको कुछ भी पूछना हो या मेरे से कोई शिकायत हो या कोई सुझाव बताना हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख देना। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्यारे विद्यार्थियों मेरे चैनल Hoshiyar Sir को आप सब्सक्राइब भी कर देना। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, मिलते हैं अगली क्लास में एक नए गेस पेपर या मॉडल पेपर के साथ। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।